यह स्वीडियों वेल्कम टू मैं चैनल स्टैनिंग में तो क्योंकि सर्दियों का सीजन शुरू है और आप में से बहुत लोग जिनके स्किन भी ड्राइ है वो भर भर के अपने बॉडी पे लगा रहे हैंगे बॉडी लोशन, क्रीम, कोकरनट ओयल और पता नहीं क्या-क्या च अच्छा मुझे बताईए कि ड्यूरिंग विंटर सीजन आपको आपके स्किन में कौन सी ऐसी चीज़े चाहिए मैं बताती हूँ, आपके स्किन का कॉंपलेक्शन ब्राइटन हो, आपके स्किन डल ना दिखे, आपके स्किन चम्पू ना लगे मतलब बॉडी लोशन लगाने के वज़े से आपके स्किन मरी-मरी सी लगती है, वो चीज़ ना हो, ड्राइ स्किन की प्रॉब्लम खतम हो जाए, ठीक है, ये चार चीज़े आपको चाहिए होती है ड्यूरिंग विंटर सीजन What if I say कि मैं आपको सिर्फ एक लोशन बताऊंगी, जिससे अपलाई करने से आपके स्किन ड्यूरिंग दिस विंटर सीजन बिल्कुल भी ड्राइ नहीं पड़ेगी, आपके स्किन का कॉंपलेक्शन ब्राइटन होगा, आपके स्किन खिली-खिली से नजर आएगी और सबसे म इससे लगाने से आप चम्पू नहीं दिखेंगी, अगर आप जानना चाते है कि कौनसी है वो चीजे कैसे इस चीज को हम बना सकते हैं तो बने रही है आखरी तक मेरे साथ इस वीडियो में, आपको मिल सके मेरी वीडियो सबसे पहले, वीडियो पसंद आया तो लाइक कीज और शेयर किजिए अपने लोगस्तों के साथ, तो मैं अब आपको बताऊंगी कि इस सीरूम को बनाने का जो में इंग्रेडियोंट है, जो की इंग्रेडियोंट है, वो क्या है और इसके वज़े से आपके स्किन में कौन-कौन सी चीजे सुधार होंगी, क्योंकि इस चीज क इस सीरूम को आप अपने फेस पर अपके बॉड़ी पर लगाएंगे, तो आपको ये पता रहना बहुत ज़रूरी है कि इसके बेनिफिट्स क्या है आपके स्किन में और क्यों है, जी हाँ चावल, चावल हम सब खाते हैं, पर जितना ये हमारे बॉड़ी के लिए अच्छा इसको एन्हांस करता है, अब कोलाजिन प्रोडक्शन को अगर इन्हांस करेगा, तो आपके स्किन का कॉंप्लेक्शन ऐसे ही बढ़ जाएगा, और आपके स्किन में जो एंटी एजिंग की प्रॉब्लम्स है, वो भी धीरे-धीरे कम होती जाएंगी, क्योंकि इसके अंदर क जो फाइन, रिंकल्स, लाइन्स है, वो सब चीजे खतम होती जाएंगी, और ये दो चीजे ही तो हमें चाहिए, एक की आपका कॉंपलेक्शन बढ़ है, और सेकेंड की ड्राइ स्किन वाले जो है, उनके स्किन में वो जो खिचाव जैसे चीज होती है, वो कम हो जाए या ख फिलेक्शन जादा होने से आपके स्किन में जो डाक स्पॉर्ट से पिंपल्स के मार्क्स है, पिगमेंटेशन है, रिंकल्स हैं, फाइन लाइन्स है, ये हर एक चीज आपके स्किन में से खतम होती है, तो चलिए देख लिए थे है कि इस सीरम को बनाना कैसे है, इसके लिए स को बन करने के बाद हमें चावल को एक चालनी के अंदर अच्छे से चान लेना है और उसके अंदर से जो पानी निकलेगा वह चीज हमें चाहिए तो वह कुछ ऐसे ऐसे दिखेगा यह देखिए एक क्रीम जैसा texture आजएगा तो यह हुआ कि हम एक बावल में इससे डाल लेना है उसकी बाद हमें चाहिए ग्लिसरीन जिगतेफी आपके स्किन पर विंटर में बहुत अच्छे से वर्कष करता है आपके skin में water molecules को बंद करके रखता है इसके वज़े से आपके skin hydrating होती है then हमें चाहिए vitamin E capsules दो गोली चाहिए और the last thing is badam oil badam oil भी आपके skin के अंदर जो wrinkles है आपके skin में जो dark spots है dullness है उसे निकालने में बहुत अच्छे से work करेगा तो इन सब चीजों का combination आपके skin को एक साथ regenerate करेगा आपके skin को brightening करेगा और तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ rice का पानी 1 tablespoon of glycerin 2 vitamin E की capsule इसका oil हमें निकाल लेना है अच्छे से अच्छे से इन सब चीजों को mix कर ले तो देखिए यह एक jelly जैसी consistency हो चुकी है इसे हमें एक air tight container में बन करके रखना है और याद रखे कि इसमें rice है तो यह जादा दिन तक हमें use नहीं करना है हमें एक time बना कर एक हफते तक इसे use करना है उसके बाद फिर हमें फिर से नए से बनाना है और फिर से use करना है यह serum अपने हाथ पर ले लिया है और मैं आपको लगा कर दिखाते हूं तो यह देखिए यह मेरी skin पर अच्छे से absorb हो चुका है तो रात को आपको आपके face के पर अच्छे से इसे इसी तरीके से apply करना है और फिर सुबह पानी से दो लेना है तो देखिए इसकी one time application से ही मेरी skin में एक glow आ चुका है और बिल्कुल भी dry नहीं लग रही मेरी skin बहुत ही smooth लग रही है दिखिए दिखिए यह दाग आपको नहीं दिखिएगा मेरी skin के ऊपर तो इसके daily application से आपके skin में भी जितने भी dark spots है न वो भी चले जाएंगे और आपके skin बहुत ही soft सी fluffy सी हो जाएगे during this winter season अप्लाइ करने के बाद यूज करने के बाद जरूर मुझे comment करके बताईएगा कि आपको यह serum कैसा लगा आज के लिए इतना ही so see you in my next video bye bye